नमस्कार साथियों NIOS के Community Health ट्रेनिंग प्रोग्राम में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आप जानते हैं कि Community Health ट्रेनिंग प्रोग्राम में तीन सब्जेक्ट हैं और तीनों सब्जेक्ट्स में आप पहला सब्जेक्ट पढ़ चुके हैं, जिसके बारे में आपने ठीक से जानकारी प्राप्त की है और सेकंड जो सब्जेक्ट है आपका, यानी कि maternal and child health care मातृत्व एवं शिशु स्वास्थ्य देखभाल। ये बहुत ही महत्वपूर्ण विषय है और इससे संबंधित जो यूनिट्स हैं आपकी, उनका आप एक एक करके अध्ययन कर रहे हैं और उनसे संबंधित जो प्रैक्टिकल ट्रेनिंग है वो भी आप ले रहे हैं। यहाँ आज जो हम आपसे बातचीत करेंगे वो भी बहुत इम्पोर्टेंट यूनिट है, unit two, intranatal and postnatal care of women, यानी कि प्रसव के दौरान और प्रसवोत्तर यानी प्रसव के बाद की जो देखभाल है वो बहुत महत्वपूर्ण है। एक माँ एक बच्चे को जन्म देती है और माँ और बच्चे को स्वस्थ रखना एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी जो हमारे परिवार से लेकर के समाज तक की है, बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। क्योंकि किसी भी देश में उसके जो नागरिक हैं उनके स्वास्थ्य की देखभाल, उनकी जिम्मेदारी पूरे परिवार से लेकर के वो भी समाज और राष्ट्र तक की है। तो यदि माँ स्वस्थ है, बच्चे स्वस्थ होंगे, बच्चे स्वस्थ हैं तो हमारा समाज और हमारा राष्ट्र स्वस्थ होगा। आज इस इम्पोर्टेंट टॉपिक पर जो कि थ्योरी के मोड में, लेक्चर मोड में ये सारी जानकारी आज आप हमारे साथ प्राप्त करेंगे। मैं आपके साथ डॉक्टर पवन कुमार चौहान NIOS से और हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर रजनी दुबे, आप फिजिशियन हैं और मैं उनका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। डॉक्टर रजनी जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है स्टूडियो में।
नमस्कार डॉक्टर पवन जी, धन्यवाद।
नमस्कार। तो आज हमारे जो ये Community Health वर्कर्स हैं, इन सभी के लिए, चूँकि इनके दैनिक जीवन में ये सब चीज़ें बहुत ज़्यादा होती हैं और महत्वपूर्ण इसलिए होती हैं क्योंकि आ, किसी भी समय जब प्रसव का समय होता है और स्वास्थ्य की जो सुविधाएँ हैं वो घर से थोड़ा सा दूर होती हैं, तो वहाँ ये जो हेल्थ वर्कर हैं इनकी भूमिका बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाती है। ऐसे समय में ख़ास तौर से जो फीमेल हेल्थ वर्कर्स हैं वो, और कई बार फीमेल हेल्थ वर्कर्स यदि नहीं है वहाँ अवेलेबल तो मेल हेल्थ वर्कर को भी उस समय पूरी ज़िम्मेदारी रखनी होती है और हर तरह का ध्यान रखते हुए और उस स्थिति को उसका निवारण करते हुए जैसी स्थिति हो तुरंत हॉस्पिटल तक ले जाने का, प्राइमरी जो हॉस्पिटल्स हैं, केंद्र हैं, वहाँ तक पहुँचाने का ज़िम्मेदारी, रेफ़र करने की ज़िम्मेदारी, ये भी सब हमारे हेल्थ वर्कर्स की है। और साथ जाना और उनकी केयर करना ये आपकी बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी है। तो डॉक्टर रजनी दुबे, मैं चाहूँगा कि आप इस इम्पोर्टेंट टॉपिक पर बिल्कुल सही डायरेक्शन हमारे जो हेल्थ वर्कर्स हैं उनको आप प्रदान करें।
धन्यवाद डॉक्टर पवन जी। जैसा कि आपने अभी कहा कि प्रसव और प्रसव उत्तर का जो समय होता है वो एक स्त्री के लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट होता है और एक बहुत टफ टाइम होता है उसके लिए, और स्पेशली अगर उसकी वो फर्स्ट प्रेगनेंसी हो, और क्योंकि फर्स्ट प्रेगनेंसी में कॉम्प्लिकेशन होने के बहुत चांसेस होते हैं, इसीलिए फर्स्ट प्रेगनेंसी में कॉन्टीन्यूस मॉनिटरिंग बहुत ज़रूरी है और कॉन्टीन्यूस मॉनिटरिंग ही पेशेंट को हेल्प कर सकती है to prevent the complication during pregnancy and labour. क्योंकि प्रेगनेंसी और लेबर में स्पेशली इन प्रेगनेंसी बहुत सारी ऐसी कॉम्प्लिकेशंस आती हैं जो कि जिसके कारण पेशेंट बहुत परेशान हो जाती है, जैसे वॉमिटिंग आना, वो सुबह उठेगी उसको बहुत वॉमिटिंग रहती है, हाइपरटेंशन हो जाना, डायबिटीज़ हो जाना। So to correct all these problems she should be checked regularly. तो इंटरनेटल एंड पोस्टनेटल में कुछ चीज़ें जो भी हैं वो मैं आपको लेक्चर के रूप में बता रही हूँ, इसलिए सब कुछ ज़रा ध्यान से सुनें। इसके बाद आता है इंट्रापार्टम पीरियड। अब ये इंट्रापार्टम पीरियड एग्जैक्टली है क्या? Intrapartum period it is a time when labour starts और डिलीवरी जब हो जाती है, लेबर स्टार्ट से लेके डिलीवरी होने तक, इवन प्लेसेंटा रिमूव होने तक का जो टाइम होता है, that is the intrapartum time. This is a very difficult time for a woman as well as for the fetus, क्योंकि यही वैसा वो टाइम है जब बेबी डिलीवर्ड हो रहा है और जो मदर है उसको मैक्सिमम बियरिंग करनी पड़ रही है। तो this is also a very difficult time for mother as well as fetus. तो इस टाइम में health workers play key role, make the patient comfortable और उसका प्रॉपरली केयर करें और उसको इतना कंफर्टेबल कर लें कि ड्यूरिंग डिलीवरी वो आपके साथ कॉपरेट कर सके।
Women should be encouraged. जैसे कई बार ऐसा होता है कि वुमेन्स जो होती हैं they want कि उनकी डिलीवरी घर पर ही हो जाए, तो हमारे जो हेल्थ वर्कर्स हैं they should encouraged womens to have a delivery in a hospital और by a trained person. Make the woman comfortable so she can cooperate during delivery. Comfortable से मीन ये है कि you should talk to the patient clearly, you should talk to the patient softly. उसके साथ आप बहुत अच्छा बिहेवियर रखें जिससे वो आपके साथ बहुत कंफर्टेबल हो जाए और डिलीवरी में वो आपके साथ कॉपरेट कर सके। If women is unregistered, suppose आपके पास वुमेन आती है और वो रजिस्टर्ड नहीं है, उसका केस रजिस्टर्ड नहीं है, तो आपको उसकी कंप्लीट हिस्ट्री लेनी चाहिए। कंप्लीट हिस्ट्री से मतलब मेरा ये है कि उसका ऑनसेट ऑफ लेबर क्या था या उसका लास्ट मेंस्ट्रुएशन क्या था और उसने बाकी नाइन मंथ कैसे कंप्लीट किए हैं, फुली इम्यूनाइज्ड है या नहीं है, ये सारी हिस्ट्री आपको लेनी चाहिए और उसका एक एंटीनेटल कार्ड बना देना चाहिए। और एंटीनेटल कार्ड उसे ये कहना चाहिए कि वो जब भी आए she will bring her antenatal card along with this. अब जब पेशेंट लेबर में आती है तो what are the checklist, आपको क्या करना है ड्यूरिंग लेबर। उसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं find out three things. Three things में time of onset of labour, आप उससे पूछेंगे कि लेबर कब स्टार्ट हुआ, मीन्स पेन कब स्टार्ट हुआ। जब आप उससे time of onset of labour पूछते हैं तो उससे आप ये असेस कर सकते हैं कि प्रोग्रेस ऑफ लेबर कैसा है, मतलब कितनी देर में उसकी डिलीवरी हो सकती है। Second point is show. Show means कि आप उससे पूछेंगे, इवन अगर आप चाहें तो पीवी भी करके देख सकते हैं, और वैसे पूछने पर भी पेशेंट बता देती है कि उसका कैसा डिस्चार्ज हो रहा है। If the discharge is mucoid discharge from vagina mixed with the blood, उससे भी आप असेस कर लेंगे कि प्रोग्रेस ऑफ लेबर कैसा है। Third is a rupture of bag of membrane. अब what is bag of membrane? Bag of membrane वो मेम्ब्रेन है जिसके अंदर एमनियोटिक फ्लूइड रहता है और वहाँ पर फीटस फ्लोट करता है। मैंने डायग्राम में भी दिखा रखा है कि जो बेबी के चारों तरफ फ्लूइड है that is the amniotic fluid. जब ये मेम्ब्रेन रप्चर करती है तो पेन स्टार्ट हो जाता है। तो आप पेशेंट से पूछेंगे ज़रूर कि कोई आपको लीकिंग तो नहीं हुई है, और नहीं तो जब आप खुद पीवी करते हैं तो आपको पता चल जाता है कि बैग ऑफ मेम्ब्रेन रप्चर हो गई है या नहीं। अब पेशेंट जब आपके पास आ गई है तो आप उसको कैसे असेस करेंगे ड्यूरिंग लेबर।
उसके लिए to assess the progress of labour आप सबसे पहले तो फाइंड आउट करेंगे intensity, frequency and duration of contraction कि वो आपको बोलती है कि मुझे पेन हो रहा है, तो आपको ये देखना पड़ेगा कि उसकी कित, आप उससे क्वेरी करेंगे, पूछेंगे कि कितनी कितनी देर में हो रहा है, कितना हो रहा है और कितना तेज़ हो रहा है। पेशेंट अगर नहीं भी बता पाती है तो आप, मैंने डायग्राम में दिखा रखा है, उसको लेटा कर उसके एब्डोमेन पर हाथ रखकर आप कॉन्ट्रैक्शन देख सकते हैं। और ये देखने के लिए कि मेम्ब्रेन रप्चर हुई है नहीं हुई है, उसके लिए आप पैड चेक कर सकते हैं और पैड पे ये देख सकते हैं कि कितना क्वांटिटी और किस कलर का डिस्चार्ज है। उसके बाद आप फीटल हार्ट साउंड सुनते हैं और उसको काउंट करते हैं। और वुमेन जब लेबर के लिए आती है तो उसको एनकरेज करते हैं कि she should be clean, take the bath properly, use the clean pads and जब भी रिक्वायर्ड हो she will change the pads. उसके बाद हम अपने सारे के सारे जितने भी इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं उनको क्लीन करते हैं, स्टरलाइज करते हैं before the procedure during labour, कि हमें अगर ऐसा लगता है कि पेशेंट को हमें लेबर में लेना है या लेबर रूम में लेना है तो we should clean and sterilize all equipments before procedure. अब कई बार ऐसा होता है कि जब पेशेंट हमारे पास आती है तो वो ये लेके आती है कि I have a pen और मुझे बहुत ही ज़्यादा कॉन्ट्रैक्शन हो रही हैं, तो ये फाइंड आउट करना कि ये कॉन्ट्रैक्शन फॉल्स लेबर है या ट्रू लेबर है, हमको कुछ एक चीज़ों को नोटिस करना पड़ता है जिससे हम डिफ्रेंशिएट कर पाते हैं कि this is a true labour और अ फॉल्स लेबर। सबसे पहले जो कॉन्ट्रैक्शन होती हैं वो रेगुलर इंटरवल्स पे होती हैं और फॉल्स लेबर में contraction occur at irregular intervals. Patient आपको बता ही नहीं पाती है, वो बोलती है बस मुझे पेन हो रहा है। आप उससे पूछते हैं कि पाँच मिनट में हो रहा है, दस मिनट में हो रहा है, तो वो एक्सप्लेन नहीं कर पाती है। Contraction occur at irregular level. फिर इंटरवल्स, कि कॉन्ट्रैक्शन के बीच में इंटरवल्स कितना है। कॉन्ट्रैक्शन बहुत तेज़ी से आती हैं और ग्रेजुअली शॉर्टन हो जाती हैं और ये ट्रू लेबर्स में होता है, बट फॉल्स लेबर में इंटरवल्स रिमेन्स लॉन्ग, एक कॉन्ट्रैक्शन आई उसके बहुत देर बाद दूसरी कॉन्ट्रैक्शन आती है। फिर ट्रू लेबर में जो इंटेंसिटी होती है पेन्स की वो ग्रेजुअली इंक्रीज होती रहती है, ऐसा फॉल्स लेबर में नहीं होता है। फिर जो डिस्कम्फर्ट होता है वो बैक एंड एब्डोमेन पे होता है और ट्रू लेबर में, और फॉल्स लेबर में डिस्कम्फर्ट चीफली सिर्फ एब्डोमेन पे होता है, बैक पे नहीं होता है।
सबसे इम्पॉर्टेंट ये आप पीवी करके देख सकते हैं कि ट्रू लेवल में ट्रू लेबर में सर्विक्स डायलेट होती है और फॉल्स लेवल में लेबर में सर्विक्स डायलेट नहीं होती है। तो बाय ऑल these things आप डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं कि जो पेशेंट लेबर में आ रही है वो फॉल्स पेन के साथ आई है या ट्रू पेन के साथ आई है, क्योंकि प्राइमरी जो पेशेंट होती है या जिसकी फर्स्ट प्रेगनेंसी होती है उस केस में ऐसा बहुत होता है कि पेशेंट फॉल्स लेबर पेन लेकर आती है। तो ये Community Health वर्कर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो डायग्नोज कर सके कि ये ट्रू लेबर है या फॉल्स लेबर है। अब जब पेशेंट लेबर के लिए आ गई है तो आप उस पेशेंट को कैसे असेस करेंगे? Assessment of women in labour room. Patient labour room में है और आपको क्या-क्या चीज़ें फाइंड आउट करनी है, क्या-क्या चीज़ें देखनी है। सबसे पहले तो जनरल ऑब्जर्वेशन करेंगे, लाइक उसका टेम्परेचर देखेंगे, पल्स देखेंगे, बीपी देखेंगे, जो भी उसकी जनरल कंडीशन है उसे आप देखेंगे। कई बार उसके फेशियल एक्सप्रेशंस को देखकर भी आप बहुत सारी चीज़ों का पता लगाते हैं कि she is really in pain और व्हाट. उसके बाद उसकी रेस्पिरेशन आप स्टेथोस्कोप से देखेंगे। फीटल हार्ट साउंड बहुत ज़रूरी है आपको काउंट करना, उसको देखना कि फीटल हार्ट साउंड ठीक है या नहीं, क्योंकि फीटल हार्ट साउंड जिसको हम एफएचएस भी कहते हैं, उससे आप पता कर सकते हैं कि जो बच्चे की कंडीशन है वो कैसी है। अगर एफएचएस लेस और बिलो 100 आ रही है और मोर देन 160 पर मिनट आ रही है, you can suspect for fetal distress. आप इमीडिएटली पेशेंट को हॉस्पिटल रेफ़र कर देंगे या हॉस्पिटलाइज्ड कर देंगे, क्योंकि ये फीटल डिस्ट्रेस की कंडीशन है। उसके बाद आप एब्डोमिनल पैल्पिटेशन करेंगे for the fetus presentation. Fetus presentation से मतलब ये है कि फीटल में हेड नीचे है या मतलब आप इसको एक ब्रीच प्रेजेंटेशन अगर मान लीजिए उसका हेड नीचे है तो प्रेजेंटेशन ठीक है, बट अगर हेड ऊपर है तो हम इसको ब्रीच प्रेजेंटेशन कहते हैं, जिसे लोग कहते हैं कि उल्टा बच्चा है। तो आपको पेल्पिटेशन से फील हो जाएगा। अगर बच्चे का हेड ऊपर है तो जब आप पेल्पिटेट करेंगे तो आपको एब्डोमेन में उसका सर फील होगा, बट अगर प्रेजेंटेशन में हेड नीचे है तो आपको हेड नीचे की तरफ फील होगा। फिर आप देखते हैं डिसेंट, कि बेबी डिसेंट कर रहा है या नहीं, मतलब नीचे की तरफ जा रहा है या नहीं। अब आप पेशेंट से पूछते हैं कि आपकी मेम्ब्रेन तो रप्चर नहीं हुई है। अगर वो कहती है कि हाँ मेरी मेम्ब्रेन रप्चर हुई है, तो observe the colour of the discharge, कि किस कलर का डिस्चार्ज हो रहा है। If it mixed with blood then refer to the patient, refer the case to the hospital. आप इमीडिएटली उसको हॉस्पिटल में रेफ़र कर देंगे। उसके अलावा आपको और क्या असेसमेंट करना है लेबर रूम में, असेसमेंट, वो असेसमेंट करने के लिए आपको उसका पीवी करना पड़ता है। पीवी मतलब पर वेजाइनल एग्जामिनेशन, जिसको हम फिजिकल एग्जामिनेशन में भी लेते हैं। तो पर वेजाइनल एग्जामिनेशन में आप क्या-क्या देखते हैं, कौन-कौन से पॉइंट आपको देखने होते हैं, और सबसे बड़ी बात कि vaginal examination should be done in aseptic condition. आप करने से पहले अपने हाथ को अच्छे से धो लें और कंडीशन जो होनी चाहिए वो पूरी तरह से एसेप्टिक होनी चाहिए, क्योंकि वेजाइनल एग्जामिनेशन से इन्फेक्शन होने के बहुत चांसेस होते हैं। आप जब पीवी कर रहे हैं या पर वेजाइनल कर रहे हैं तो कौन-कौन से ऐसे पॉइंट्स हैं जिनसे आप ये कन्फर्म, कन्फर्म कर सकते हैं कि labour has started, means confirming the onset of labour by the following points. पहले ऑब्जर्वेशन ऑफ पेन, कि उसको पेन कैसा है, जो मैंने बताया कि कॉन्ट्रैक्शन आप देखेंगे कैसी हैं और ये फॉल्स हैं या ट्रू हैं। फिर आप उसका डिस्चार्ज पूछेंगे या ऑब्जर्व करेंगे तो ब्लड स्टेन डिस्चार्ज। फिर थिनिंग ऑफ सर्विक्स, जो ये मैं आपको बता रही हूँ थिनिंग ऑफ सर्विक्स और डायलिटेशन ऑफ सर्विक्स, ये आपको प्रैक्टिकल से ही आएगा। आप जब पीवी करेंगे प्रैक्टिकल में तब ये आप बहुत अच्छे से सीख पाएंगे। फिर रप्चर ऑफ मेम्ब्रेन, कई बार ऐसा होता है, मैं पर्सनल एक्सपीरियंस बताती हूँ कि जब हम पेशेंट का पीवी कर रहे होते हैं तभी मेम्ब्रेन रप्चर कर जाती है and gush of water comes to your face also. तो ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो आप प्रैक्टिकली सीखते हैं। अब हैं stages of labour. There are three stages of labour. First stage, first stage वो स्टेज होती है जब बेबी डिसेंड करता है, जिसको हम क्राउनिंग कहते हैं। फिर आती है सेकंड स्टेज। सेकंड स्टेज वो स्टेज होती है जब बेबी डिलीवर्ड होता है। थर्ड स्टेज में हम कॉर्ड कट करते हैं और प्लेसेंटा रिमूव करते हैं, मतलब कंप्लीट जो प्रोसेस है वो हो जाता है, मतलब कंप्लीट स्टेज हो गई, इंटरपार्टम स्टेज कंप्लीट हो गई, first stage, second stage and third stage and the labour is completed. अब फर्स्ट स्टेज को थोड़ा और अच्छे से बताते हैं। First stage usually ten hours की होती है प्राइमी में। प्राइमी मीन्स जिसकी फर्स्ट प्रेगनेंसी है, फर्स्ट बेबी है। फोर टू सिक्स आवर्स होती है मल्टीपैरा में। मल्टीपैरा मीन्स जिसके दो से ज़्यादा बेबी हो चुके हैं। तो ये जो टाइम है ये वेरी करता है पेशेंट टू पेशेंट। अब फर्स्ट स्टेज में क्या होता है, फर्स्ट स्टेज में जो कॉन्ट्रेक्शन है वो दो से तीन मिनट में आती है, दो से तीन बार आती है दस मिनट में, मतलब बहुत तेज़ से और बहुत जल्दी जल्दी आती है। जैसा कि मैंने पहले भी बताया था कि इंटेंसिटी, फ्रिक्वेंसी ऑफ कॉन्ट्रैक्शन, उससे हम फाइंड आउट करते हैं progress of labour. Cervix dilate होता है at the rate of one centimetre per hour. वो आप, मैं फिर कहूँगी, प्रैक्टिकल से ही सीख पाएंगे कि सर्विक्स डायलेटेशन, सर्विक्स डायलेटेशन में अगर आप ऐसे नहीं तो हम बताते हैं कि वन फिंगर डायलेटेशन है, टू फिंगर डायलेटेशन है, थ्री फिंगर डायलेटेशन है और फोर फिंगर डायलेटेशन में बेबी डिलीवर्ड हो जाता है। तो सर्विक्स का डायलेटेशन आप इस तरीके से भी चेक कर सकते हैं, one finger, two finger, three finger and last is the four finger.
इसी स्टेज में डिसेंट ऑफ फीटस होता है, फीटस स्लोली डिसेंट करता है, जैसा कि डायग्राम में भी दिख रहा है कि बेबी है और उसके आसपास फीटस, फीटस के पास umbilicus, umbilical cord, cervix, vagina and slowly baby is descending. वो धीरे धीरे सर्विक्स की तरफ आ रहा है और वेजाइना का जो ऑरिफिस है, जिसे मैंने अभी बताया पीवी, वो खुलना शुरू हो गया है और सर्विक्स डायलेट होनी शुरू हो गई है। तो इनिशियल फेज़ वो जब वो लेबर में आ, उसको पेन स्टार्ट होते हैं, और एक्टिव स्टेज वो, एक्टिव फेज़ वो जब उसके पेन्स बहुत तेज़ होने लग जाते हैं और कॉन्ट्रैक्शन बहुत तेज़ी से बढ़ने लगती है। Then come to second stage of labour. Second stage of labour एक से दो घंटे की होती है प्राइमी में, और less than an hour subsequent pregnancy, मतलब सेकेंड प्रेगनेंसी है, थर्ड प्रेगनेंसी है, बिकॉज फर्स्ट प्रेगनेंसी में डायलिटेशन देर से होता है, सर्विक्स देर से डायलेट होती है और आफ्टर वन प्रेगनेंसी सर्विक्स कुछ पोर्शन में डायलेट ही रह जाती है, इसलिए जब सेकेंड बेबी होना होता है तो डायलेटेशन ईजी हो जाता है, क्योंकि सर्विक्स अपनी इलास्टिक, सर्विक्स जो होती है बहुत इलास्टिक हो जाती है, तो आराम से डायलेटेशन हो जाता है। तो इसीलिए फर्स्ट प्रेगनेंसी में एक से दो घंटे लगते हैं और सब्सिक्वेंट प्रेगनेंसी में टाइम कम होता जाता है। The second stage of labour when you actually give birth to your baby, ये वो स्टेज है जिसमें आप एक्चुअली में बेबी को बर्थ देते हैं और अम्बिलिकल कॉर्ड के साथ बेबी बाहर आता है। इसमें कॉन्ट्रैक्शन, पहले वाले में फर्स्ट स्टेज में कॉन्ट्रैक्शन टू टू थ्री होती हैं टेन मिनट्स में, बट इसके अंदर कॉन्ट्रैक्शन थ्री टू फोर होती हैं टेन मिनट्स में और पेन की इंटेंसिटी बहुत बढ़ जाती है, यानी कॉन्ट्रैक्शन गेट स्ट्रॉन्ग। आपको पेशेंट ये कहेगी कि मुझे बहुत तेज़ तेज़ पेन हो रहा है और पेन जो है मुझसे बियर नहीं हो रहा है। And with every dilatation, every contraction cervix dilate हो जाता है, सर्विक्स फुली डायलेटेड और फीटल जो है डिसेंट करने लगता है continuously. Presenting part of the foetus reach the pelvic floor. आपको पेल्विक फ्लोर पर, मतलब जब आप पीवी करते हैं तो आपको फील होना शुरू हो जाता है बेबी का हेड। वैसे सेकंड स्टेज ऑफ लेबर में पीवी नहीं करते हैं, आपको बेबी का हेड ऐसे ही दिखने लगता है, मगर अगर कोई कॉम्प्लिकेशन है और आपको नहीं पता चल रहा है कि, क्योंकि बेबी की पोजीशनिंग में हमें ये भी देखना पड़ता है कि जो उसका हेड है उसकी पोजीशन क्या है। अगर हेड ठीक से नहीं आ रहा होगा बाहर तो डिलीवरी नहीं होती है, तो हम पीवी करके देखते हैं और आपको फील हो जाता है कि जो प्रेजेंटिंग पार्ट है, प्रेजेंटिंग पार्ट हेड है, वो पेल्विक फ्लोर को टच कर गया है। Duration of second stage of labour is ten to fifteen minutes, मतलब सिर्फ दस से पंद्रह मिनट में बेबी डिलीवर हो जाता है। अब बेबी मदर को आपको डिलीवरी के लिए कैसे प्रिपेयर करना है। Prepare the women for delivery. सबसे पहले तो स्पेशली अगर पेशेंट प्राइमी है, पहला बेबी है उसका, तो वो बहुत डरी रहती है, बहुत एंग्जाइटी में रहती है और कई बार एंग्जाइटी और डरने के कारण हाइपरटेंशन हो जाता है और बेबी डिलीवर्ड नहीं होता है, इवन नॉर्मल डिलीवरी भी ना होकर उसका सिजेरियन हो जाता है। तो आपको उसको उसकी काउंसलिंग करना बहुत ज़रूरी है। उसको एक्सप्लेन करिए, explain the procedure of delivery and labour to the women कि आपको क्या करना है, किस तरीके से बियर करना है, कैसे ब्रीथ करना है, हर स्टेप उसको आपको एक्सप्लेन करना चाहिए और उसको अपनी कंफर्टेबल कर बना लेना चाहिए। अब उसके बाद वुमेन को बोलना चाहिए कि फ्लेक्स, नी को फ्लेक्स करके कंफर्टेबली लेट जाए and give extra pillow to raise the head. Before delivery आपको कौन-कौन से आर्टिकल्स हैं जो कलेक्ट करके रख लेनी चाहिए कि ऐसा ना हो कि डिलीवरी के लिए कोई वुमेन आए और उस टाइम आप सारे आर्टिकल इकट्ठे कर रहे हों। आपको सारे आर्टिकल तैयार करके रखने चाहिए और सब स्टराइल करके रखने चाहिए। आर्टिकल्स में मैकिनटोश हैं, two bowls, kidney tray, artery forceps, two dissecting forceps, scissor, cotton, antiseptic lotion and clean linen. ये सब सामान आपके पास पहले से होना चाहिए और मैं बार-बार कहूँगी कि स्टरलाइज होना चाहिए, सारा सामान पहले ही आप स्टरलाइज करके रख लें। ये ना हो कि जब वुमेन डिलीवरी के लिए आ रही है तब आप उन्हें स्टरलाइज कर रहे हैं, ये जैसे पड़े हैं वैसे उठा के यूज़ कर रहे हैं। और जब आपने डिलीवरी के लिए वुमेन के लिए सारा सामान रख लिया है तो उसी पास में एक और ट्रे बनाइए जहाँ पर जो बेबी डिलीवर्ड होना है उसके लिए क्या-क्या आपको आर्टिकल्स होने चाहिए, वो सारे के सारे आर्टिकल्स भी आपके पास होने चाहिए। ये नहीं कि बेबी डिलीवर्ड होने के बाद आप भाग रहे हैं आर्टिकल्स इकट्ठे करने के लिए। आर्टिकल की एक ट्रे अलग से बेबी के लिए भी होनी चाहिए। उसमें सबसे इम्पॉर्टेंट है क्लोथ फॉर रिसीविंग बेबी। फिर कहूँगी कि ये क्लोथ जो है एकदम साफ़ सुथरा होना चाहिए, एकदम वॉश्ड होना चाहिए। कॉटन स्वैब उसका माउथ क्लीन करने के लिए, cord to tie the thread, जो कॉर्ड है उसको आप टाई करेंगे उसके लिए एक थ्रेड आपके पास होनी चाहिए। बेबी क्लोथ होने चाहिए एंड वार्म वाटर होना चाहिए। बेबी क्लोथ में ये ध्यान रखिएगा क्लोथ सीज़न के अकॉर्डिंग होने चाहिए। अगर ठंड है तो वार्म क्लोथ हो और अगर गर्मी है तो कॉटन के सॉफ्ट क्लोथ होने चाहिए। अब कौन-कौन से स्टेप्स हैं लेबर स्टार्ट करने से पहले आपको क्या-क्या करना है वो सारे के सारे स्टेप्स। सबसे पहले तो wash your hands thoroughly and wear the gloves. मतलब लेबर के लिए फीमेल आ गई है, लेट गई है और आपने जो है क्या करना है ये वही सारे स्टेप्स हैं। क्लीन द पेरे, उसको लिटा लिया, उसके नीज़ को फ्लेक्स कर लिया, पिलो दे दिया। उसके बाद उसका जो पेरिनियम एरिया है उसको क्लीन करेंगे यूजिंग बॉइल्ड स्वैब और ऊपर से डाउनवर्ड डायरेक्शन में, अबव टू डाउनवर्ड डायरेक्शन में क्लीनिंग करेंगे। Use one swab for one stroke, एक बार साफ करने के बाद उस स्वैब को फेंक देंगे and again use another swab. तो एक स्ट्रोक में एक ही स्वैब को यूज़ करना है।
उसके बाद जब अच्छे से क्लीन हो जाए तो इंश्योर कर लें, इंश्योर पेरिनियल एरिया। और इसके अंदर आप ये भी ध्यान रखें कि पेरिनियल के अलावा एनल एरिया भी क्लीन करना बहुत ज़रूरी है। और पेशेंट को ये भी समझा दें कि बहुत स्ट्रेचिंग ना करे, कई बार पेरिनियल एरिया रप्चर भी कर जाता है। तो पेरिनियल एरिया क्लीन कर लिया, एनल एरिया क्लीन कर लिया। उसके बाद वेजाइनल एग्जामिनेशन करके आप असेस कर सकते हैं कि कितना डायलिटेशन हो गया है, कितना एफेसमेंट हो चुका है, मतलब बेबी कितना डिसेंट कर चुका है। Feel the presenting part, presenting part को फील कर लेंगे and level of fetal heart, fetal heart बार बार मैं कह रही हूँ चेक ज़रूर करेंगे। अगर 100 से कम है और 160 से ज़्यादा है तो आप इमीडिएटली सिजेरियन के लिए पेशेंट को भेज सकते हैं। It means there is a fetal distress. उसके बाद डिसेंट ऑफ फीटल हेड का एग्जामिनेशन करेंगे कि उसकी पोजीशन क्या है, कौन सी फ्लेक्शन पोजीशन में, किस पोजीशन में है, मतलब उसका फेस सामने आ रहा है नहीं आ रहा है, क्योंकि अगर हेड की पोजीशन प्रॉपर नहीं होगी तो बेबी नहीं डिलीवर करेगा। अब सेकेंड स्टेज ऑफ लेबर जो प्रॉपरली डिलीवरी की स्टेज है जिसमें बेबी डिलीवर्ड हो रहा है, उसमें आपको उस स्टेज को आपको कैसे मैनेज करना है, कौन-कौन से स्टेप्स हैं। Woman should not be leave alone, क्योंकि वो उसकी ऐसी स्टेज है जिसमें कभी भी डिलीवरी हो सकती है, तो आप कभी भी पेशेंट को अकेला छोड़कर नहीं जाएंगे। एंड हैड टेकन बाथ, उसे आप कहेंगे कि आप पहले नहा कर ज़रूर आएँ। Allow women to take comfortable position, वो जिस पोजीशन में कंफर्टेबल हो वो पोजीशन उसको आप लेने के लिए कहेंगे। Encourage women to bear down when fetal head is seen, आप उसको एनकरेज करेंगे कि जैसे ही हेड आने लगता है और हम आपको बियर डाउन कहने के लिए कहें तो you should bear down, ऐसा ना हो कि हेड आ रहा है और आप रिलैक्स हो जाएं तो हेड नहीं डिलीवर्ड होगा, बेबी नहीं डिलीवर्ड होगा और हेड जो है वहीं फंस जाएगा और बच्चे को फीटल डिस्ट्रेस हो जाएगा। तो explain her, encourage her to bear down when fetal head seen. Before bearing down ensure the cervix is fully dilated, ऐसा ना हो कि उसका सर्विक्स डायलेट ही नहीं हुआ हो और आप उसको बेयरिंग डाउन करने के लिए कहें। तो before encouraging her for bearing down you should ensure the cervix is fully dilated, dilated which you which you can be seen by or observed by, by doing PV, per vagina examination. Listen FSH, fetal heart sound, FHS, fetal heart sound after every contraction. जब जब कॉन्ट्रैक्शन आएगी उसके बाद आपको FHS count करना है। Support perineum and cover the anus with sterile pad. अगर हम उसको सपोर्ट नहीं देंगे, कवर नहीं करेंगे पेरिनियम को, तो जब जब वो बियर डाउन करेगी बेबी को डिलीवर करने के लिए तो पेरिनियम रप्चर हो सकता है, टीयर हो सकता है, इवन एनस में भी टीयर आ सकता है। इसलिए आप सपोर्ट देंगे पेरिनियम को और एनस को। और स्टराइल पैड इसलिए यूज़ करने को कहा जा रहा है कि इन्फेक्शन होने के चांसेस बहुत रहते हैं। Allow the delivery of head slowly, head को धीरे धीरे आने दें। Instruct women to take short breath, not to deliver the head between the contraction. Contraction के बीच में हेड को डिलीवर ना करें और शॉर्ट ब्रीथ लें और बियर डाउन जब कहा जाए तब करें। अभी हमने बताया कि किस तरह सेकंड स्टेज ऑफ लेबर में मैनेजमेंट करेंगे। अब management during the delivery of baby, कि जब भी बेबी डिलीवर्ड हो रहा है तो उस टाइम आप कैसे मैनेज करेंगे, वो है ये step. After delivery of head, जब उसका हेड डिलीवर्ड हो जाए, wait for spontaneous rotation of shoulder. जैसे ही बेबी का हेड डिलीवर्ड होता है तो एकदम स्पॉन्टेनियस रोटेशन होती है और शोल्डर बाहर आता है। जब शोल्डर बाहर आने से पहले आप फील करेंगे कि बेबी के नेक के अराउंड कोई कॉर्ड तो नहीं है। Feel for the cord around neck. If cord is around the neck तो आप होल्ड उस कॉर्ड को होल्ड करेंगे और क्लैम्प कर देंगे। Hold the cord, clamp with artery forceps. अभी जो मैंने इंस्ट्रूमेंट्स बताए थे उसके अंदर आर्टरी फोर्सेप भी बताया था, तो यहाँ उसका यूज़ है और इवन दूसरी कॉर्ड काटने में भी उसका यूज़ आएगा। तो hold the cord, clamp with artery forceps at two places four centimetre apart. Cut the cord between two forceps, मतलब आपको बीच दो साइड्स में आर्टरी फोर्सेप्स लगानी है और उसके बाद बीच में से आपको उसको काट देना है। Take two three minutes for delivery of trunk after the head is out. जैसे हेड आएगा बाहर उसके दो तीन मिनट के अंदर उसकी पूरा बॉडी बाहर आ जाएगी। Take baby head in both hands, assist the delivery of upper shoulder first and lower shoulder followed by delivery of the baby. पहले अपर शोल्डर आएगा, फिर लोअर शोल्डर आएगा, फिर पूरा बेबी का जो पार्ट है बाहर आ जाएगा। ये पूरा डायग्राम दिखाया हुआ है कि किस तरीके से बेबी जो है डिलीवर्ड हो रहा है। ये इसमें सारे स्टेजेस दिखा रखी हैं, फर्स्ट सेकंड थर्ड, मतलब कैसे बेबी पहले हेड आ रहा है, फिर उसका शोल्डर, फर्स्ट शोल्डर, फिर सेकंड, फिर स्लोली ट्रंक बाहर आ जाता है और इस तरीके से बेबी पूरी तरह से डिलीवर्ड हो जाता है। अब बेबी डिलीवर्ड हो गया है तो what are the steps after delivery. After the baby born, note time, तो जिस टाइम में आपने बेबी को रिसीव किया है वो टाइम नोट कर लें और बेबी को एक वार्म क्लोथ में रैप कर लें। इसके बाद उसका एयरवे चेक करें और सबसे इम्पॉर्टेंट है उसकी इमीडिएट क्राई, कि वो इमीडिएटली रो रहा है या नहीं रो रहा है, उसको ज़रूर ध्यान रखें।
उसके बाद लाइगेट द कोड कॉर्ड, जैसा कि मैंने डायग्राम में भी दिखा रखा है, ligate the cord twice at five centimetre and ten ten centimetre from the umbilicus and cut between using sterile sterile blade और scissor and separate the baby. दो साइड से बांध के बीच में से काट के बेबी को सेपरेट कर लेंगे। Ensure cord stump not bleed, जो आपने दूसरी साइड लगाया है उसको बांधा है उसको ध्यान रखेंगे कि वो ब्लीड ना करे। अब डिलीवरी होने के बाद जो हमने आपको बताया कि ये चैप्टर ही यही है, इसमें पोस्ट नेटल केयर के बारे में भी हम बताएंगे। तो जब डिलीवरी हो गई है तो उसके बाद आपको मदर की केयर कैसे करनी है। Care of mother after delivery आपको देखना है। After delivery uterus become hard and uterine contraction also start to expel placenta and membrane. ऐसा ना सोचें कि बेबी डिलीवर्ड हो गया है, अम्बिलिकल कॉर्ड मैंने काट दी है, अब कॉन्ट्रैक्शन नहीं आएंगी, अब मेरा काम ख़त्म हो गया है, ऐसा नहीं है। अम्बिलिकल कॉर्ड काटने के बाद बेबी को उसकी क्राई देखने के बाद 15 से 20 मिनट में फीमेल को फिर से कॉन्स्ट्रक्शन कॉन्ट्रैक्शन स्टार्ट हो जाती हैं, क्योंकि अंदर जो प्लेसेंटा है और जो मेम्ब्रेन्स हैं दिल कम आउट। तो उस टाइम भी आपको पेशेंट को बियर डाउन करने के लिए कहना है। Ask her to bear down and wait for placenta delivery. जब प्लेसेंटा डिलीवर हो जाए तो आपको ये कंप्लीट एक्सपल्शन को ऑब्जर्व करना है। Observe for complete expulsion of placenta and membrane. एक बात और कि जब प्लेसेंटा रिमूव होता है उस time there is a gush of blood comes, तो और आप स्लोली धीरे धीरे जो कॉर्ड होती है, अम्बिलिकल कॉर्ड होती है, उसे हिला हिला कर प्लेसेंटा को निकालते हैं। जब प्लेसेंटा भी आ जाता है, मेम्ब्रेन्स भी निकल जाती हैं, उसके बाद आप पेशेंट को कुछ गर्म खाने के लिए देते हैं, गिव हर हॉट ड्रिंक्स। अगर हम आयुर्वेदिक कॉन्सेप्ट्स में भी कहें तो हम उसको अजवाइन का पानी दे सकते हैं, जीरे का पानी दे सकते हैं। और उसके बाद हम उसकी जनरल कंडीशन चेक करते हैं कि वो ठीक, मतलब अनकॉन्शियस तो नहीं है, उसका पल्स ठीक है, उसका टेम्परेचर ठीक है, उसका बीपी ठीक है। उसके अलावा ब्लीडिंग चेक करते हैं कि प्लेसेंटा और मेम्ब्रेन निकलने के बाद भी कहीं उसको ब्लीडिंग तो नहीं हो रही है, ब्लीडिंग स्टॉप हो गई है या नहीं। अब जब आपने मदर की केयर करी, इसी तरीके से आप न्यू बॉर्न की केयर करते हैं। What are the immediate care of a new born? सबसे पहले तो आप मदर को एडवाइस करते हैं फॉर ब्रेस्ट फीड इमीडिएटली। उसके बाद take weight of the baby, length of the baby, check for any congenital abnormalities, पूरा उसको अच्छे से चेक करते हैं कि कोई कंजेनाइटल एबनॉर्मलिटीज़ तो नहीं है। उसके हेड टू फुट तक की स्किन चेक करते हैं, उसका माउथ देखते हैं, चेस्ट देखते हैं, कॉर्ड देखते हैं, एब्डोमेन देखते हैं, ऑल द जेनाइटल ऑर्गन्स देखते हैं, सब चीज़ों को चेक करते हैं कि बेबी हेल्दी है या नहीं। फिर ये ऑब्जर्व करते हैं कि उसने स्टूल या यूरिन पास किया या नहीं। उसके बाद उसकी क्राई देखते हैं और अगर क्राई आपको कुछ भी अलग लगती है तो आप इमीडिएटली डॉक्टर को रिपोर्ट करते हैं। अब बेबी के साथ कुछ एक इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो आपको याद रखने चाहिए। अगर बेबी मिल्क सक नहीं करता है, if baby does not suck milk और बहुत रो रही है या बहुत वीक क्राई है, then you immediately refer her to the hospital और कॉल द पीडियाट्रिशियन। और अगर बेबी को, if baby has fits, if cord is red, wet और smell bad, if baby vomit and vomit is, is green और greenish, if baby lips are, if baby lips are blue, cord, अगर आपको ये सारे अबव सिम्टम्स मिलते हैं तो इट मीन्स कि आपको पीडियाट्रिशियन को कांटेक्ट करना है, डॉक्टर्स को बेबी को दिखाना है। कॉर्ड को प्रॉपरली केयर करना चाहिए, मीन्स उसको आपको देखना चाहिए कि जो कॉर्ड स्टम्प है वहाँ से कोई ब्लीडिंग स्मेल कुछ आ तो नहीं रही है। और अगर आप उसकी प्रॉपर केयर करेंगे तो you will prevent infection. और उसकी प्रॉपरली ड्रेसिंग करनी चाहिए जब तक कॉर्ड ऑफ ना हो जाए। Cord care to prevent infection and do dressing till cord is off. Advise breast feeding. अब देर आर अ वे, ये मैंने डायग्राम में दिखा रखा है, there is a correct breast feeding technique. आपको मदर को समझाना है कि किस तरीके से उसको अपनी बेबी को होल्ड करना है और कैसे उसकी नोज़ को बचाते हुए। कई बार ऐसा देखने को मिला है कि मदर अपने बेबी को दूध पिलाते पिलाते सो गई और उसकी जो ब्रेस्ट थी वो उसके नाक के ऊपर आ गई और बेबी जो था ब्रीद नहीं कर पाया और वो कोलैप्स कर गया है। तो इसलिए आपको मदर को गाइड करना है कि करेक्ट मेथड क्या है ब्रेस्ट फीडिंग का, उसे टेक्निक बतानी है कि किस तरीके से वो अपनी बेबी को होल्ड करेगी, बेबी को का फेस ब्रेस्ट के पास लाएगी, नोज़ को थोड़ा साइड में रखेगी और उसको ब्रेस्ट फीड कराएगी। ब्रेस्ट फीडिंग, ब्रेस्ट फीडिंग जो है क्यों इम्पॉर्टेंट है? जब सबसे पहला जो मिल्क आता है ब्रेस्ट फीड का वो येलोइश कलर का होता है, जिसके अंदर मतलब इमीडिएटली आफ्टर द डिलीवरी जो मिल्क प्रोड्यूस होता है वो येलो कलर का होता है, which is rich in vitamin antibodies, जो प्रिवेंट करता है इन्फेक्शन को, और इसको कोलेस्ट्रॉम बोलते हैं। और ये बच्चे को ज़रूर पिलाना चाहिए क्योंकि ये बच्चों को इम्यूनिटी देता है, प्रिवेंट करता है, डिजीज़ से बचाता है। उसके अलावा भी there are so many advantage of breast feeding. Breast feeding कराने से बच्चे, जो मदर का मिल्क होता है फुल इन न्यूट्रिशन होता है, इजीली डाइजेस्टेबल होता है, बच्चे की इम्यूनिटी को बढ़ाता है, उसकी ग्रोथ में हेल्प करता है। इसीलिए मदर को हमेशा ब्रेस्ट फीड ही कराना चाहिए।
अब न्यू बॉर्न की और क्या क्या केयर्स हमें करनी चाहिए। Prevention of hypothermia. Hypothermia means कि बेबी जब डिलीवर्ड होता है तो जो इंटरनल टेम्परेचर होता है जहाँ पर वो रहता है मदर के वूम में, उस टेम्परेचर में और बाहर के टेम्परेचर में फ़र्क होता है। इवन स्पेशली हॉस्पिटल्स जो होते हैं they are AC, तो बाहर का टेम्परेचर एकदम अलग होता है उसके लिए अंदर टेम्परेचर से, तो लॉस ऑफ हीट होने के बहुत चांसेस होते हैं। तो आपको हाइपोथर्मिया से बच्चे को बचाना चाहिए। Keep new born in close contact with mother, उसको एकदम माँ के पास दे देना चाहिए कि माँ उसको पकड़ ले और जिससे मदर की जो बॉडी की हीट है उससे उसको हाइपोथर्मिया ना हो। रूम को गर्म रखना चाहिए एज़ पर सीज़न। मान लीजिए बाहर बहुत ठंड है तो रूम का टेम्परेचर जो है थोड़ा बढ़ा कर रखें। Wrapping the new born with warm clothes according to season. अगर मौसम ठंडा है तो वार्म क्लोथ में और अगर गर्मी है तो कॉटन के कपड़े में। Give bath after 12 to 24 hours. If birth weight is low, you can delay the bath. Clothing should be soft, cotton and clean. Cord care, any bleeding from cord, refer child to hospital. ये इम्यूनाइजेशन है according to national immunization schedule कि कब कब बच्चे को क्या क्या पिलाना है। पैदा होते ही जैसे बीसीजी का इंजेक्शन पिलाते हैं, तो ये पूरा एक शेड्यूल है। ये शेड्यूल आपको पता होना चाहिए कि इम्यूनाइजेशन क्या, नेशनल इम्यूनाइजेशन शेड्यूल क्या है, और इस शेड्यूल के हिसाब से आपको पेरेंट्स को गाइड करना है कि उसको बच्चे को कब इंजेक्शन लगेगा, कब पोलियो की ड्रॉप पिलाई जाएगी, वो सारे इंजेक्शन का आपको शेड्यूल याद होना चाहिए और उसी शेड्यूल के अकॉर्डिंगली आपको उन्हें इंजेक्शन लगाने के लिए बताना चाहिए। अब post natal care of mother, अब डिलीवरी हो गई तो डिलीवरी के बाद भी मदर को केयर की ज़रूरत होती है कि बहुत वीक होती है मदर और बाद में उसको अपने बेबी को पालने के लिए, उसको ठीक से रखने के लिए खुद हेल्दी होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर वो खुद हेल्दी होगी तो ही बेबी हेल्दी होगा। तो post natal care of mother is also very important. आपको उसमें क्या करना है, पोस्ट नेटल केयर में सबसे पहले तो आपको उसकी जनरल कंडीशन का ऑब्ज़र्व करनी है कि आफ्टर डिलीवरी उसकी जनरल कंडीशन ठीक है, उसका उसको कहीं टेम्परेचर तो नहीं बढ़ गया है। कई बार ऐसा होता है कि ड्यू टू इन्फेक्शन टेम्परेचर बढ़ जाता है, बीपी तो नहीं बढ़ गया है, उसकी पल्स ठीक चल रही है, तो जनरल कंडीशन ऑब्जर्व करनी है। And find out any discomfort due to pain और ब्लीडिंग, कि आफ्टर डिलीवरी भी जिसको कहीं बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग तो नहीं हो रही है, बहुत पेन तो नहीं हो रहा है जिसके कारण उसको डिस्कम्फर्टेबल है।
Check fundal height and consistency of uterus, मतलब यूट्रस जो है वो इनोवुलेट हो रहा है या नहीं हो रहा है, कि अभी भी उसका पेट वैसे ही फूला हुआ है या अंदर कोई मेम्ब्रेन रह गई है या कोई इन्फेक्शन हो गया है, ये सब आप चेक करेंगे। Uterus should be firm and well contracted, tight ना हो यूट्रस, हार्ड ना हो, क्योंकि मैंने पहले बताया यूट्रस हार्ड होता है जब प्लेसेंटा इनसाइड होता है, जब प्लेसेंटा एक्सपेल हो जाता है तो यूट्रस फॉर्म हो जाता है। Lochia, what is lochia? It's a vaginal discharge after bleeding. Observe for fresh bleeding और discharge within six to ten days. आप ये उसको कहेंगे कि सैनिटरी पैड लगा के रखना है और आपको अपने डिस्चार्ज को ऑब्जर्व करना है, क्योंकि ये डिस्चार्ज स्लोली कलर चेंज करके फाइनली ख़त्म हो जाता है छः से दस दिन में। अगर उसके बाद भी रहता है या हैवी ब्लीडिंग होती रहती है तो आपको इमिडिएटली उसको डॉक्टर के पास भेजना चाहिए। Observe perineum for any discharge और स्वेलिंग, कि पेरिनियम में कोई डिस्चार्ज या स्वेलिंग तो नहीं है या पेरिनियम में कोई टीयर तो नहीं है। अगर ड्यूरिंग प्रेगनेंसी कोई टीयर आ भी गया है तो स्टिच कर दिया गया है, तो जो स्टिच किया गया है वो स्टिच ठीक है या नहीं है, तो आपको पेरिनियम को प्रॉपरली ऑब्जर्व करना है। Observe breast for any firmness, engorgement of milk और सिक्रीशन। कई बार ऐसा होता है कि बेबी यूजुअली जितना मिल्क मदर को आता है उतना सक नहीं करता है, उतना पी नहीं पाता है, तो मिल्क रहने के कारण एंगॉर्जमेंट हो जाती है, फीमेल्स को पेन होता है, फर्मनेस होती है, तो we should check firmness, engorgement of milk secretion, ये सब भी चेक करना चाहिए। If any crust is formed over और around the nipple and may start bleeding, उसको क्लीन करना चाहिए सॉफ्ट क्लोथ से और उसके बाद बेबी को ब्रेस्ट फीड कराना चाहिए। इतना सब करने के बाद भी वे आपको पेशेंट को, जब पेशेंट डिस्चार्ज होने लगती है, उसको पर्सनल हाइजीन के बारे में बताना चाहिए कि mother should take bath daily and wet wear clean clothes, क्योंकि कई जगह रिचुअल्स होते हैं कि फीमेल को छः दिन बाद नहाना है या फीमेल को सिक्स डेज बाद ही कपड़े बदलने हैं, तो आपको उसको काउंसलिंग करनी है, उसे बताना है कि she should take bath daily and wear the clean clothes. उसको ये बताना है कि अपने पेरिनियम पार्ट को क्लीन रखना है to prevent infection. Mother should eat more fruits, vegetable and milk in her diet, क्योंकि उसको बेबी को फीड कराना है, तो she should take more nutritious diet. Wash breast and keep clean, क्योंकि बेबी को वहाँ से मिल्क सक करना है। जब जब बेबी मिल्क सक करता है उसके बाद भी वो अपनी ब्रेस्ट को क्लीन करे, तो उसको अपनी ब्रेस्ट को क्लीन रखना चाहिए। फैमिली प्लानिंग उसको एडवाइस करनी चाहिए और family planning advice to adopt family planning method as per size of family. Per size of family means if she has a one baby only, तो she can take a temporary family planning, or suppose she has two or three babies and she just, she don't want to take another baby, तो उसको आपको परमानेंट फैमिली प्लानिंग के बारे में बताना चाहिए। तो आपको उसको फैमिली प्लानिंग का पूरा डिटेल देना चाहिए।
तो आज मैंने आपको intranatal, postnatal care of a mother और अ बेबी के बारे में पढ़ाया और आशा करती हूँ कि आपको समझ आया होगा। और इसको और जानने के लिए आप इसके प्रैक्टिकल्स को अच्छे से देखें और समझें किस तरीके से ये सारे प्रोसीजर किए जाते हैं। इंटरपार्ट इंट्रापार्टम स्टेज, इंट्रापार्टम में जो तीन स्टेजेस होती हैं, first stage, second stage and third stage of labour, उसके बाद intranatal care, how to care a baby, ये सब चीज़ें मैंने आपको इसके बारे में बताई और आशा करती हूँ कि आपको समझ आया होगा।
फ्रेंड्स, आपने सेकंड यूनिट जो अभी जानकारी आपने इसकी ली है, जिसमें कि आपको बताया गया कि किस प्रकार प्रसव के दौरान सावधानियाँ रखनी चाहिए और कौन-कौन सी चीज़ें हैं जिनका विशेष रूप से ख्याल रखना चाहिए, और प्रसवोत्तर के बाद भी जो इन्फॉर्मेशन आपको आवश्यक है वो सारी दी गई, आपको उसके बारे में भी विशेष रूप से बताया गया। आप जानते हैं कि ये इन्फॉर्मेशन केवल इन्फॉर्मेशन नहीं है, इसमें आपको प्रैक्टिकली काम करना पड़ता है। तो प्रैक्टिकली काम करने के लिए निश्चित रूप से आपको प्रैक्टिकल जानकारी भी होनी चाहिए। वैसे बहुत सारे हेल्थ वर्कर्स ऐसे हैं जो इस संदर्भ में बहुत सारे नर्सिंग होम्स में काम कर रहे हैं, उनको अच्छी नॉलेज भी है, वो प्रैक्टिकली स्किल इस तरह के रखते भी हैं, तो उनको ये सारी नॉलेज है। लेकिन कुछ चीज़ें थ्योरेटिकल रूप से जाननी बहुत ज़रूरी थी, तो ये आपने सब लेक्चर मोड के थ्रू डॉक्टर रजनी दुबे से आपने प्राप्त की हैं। और साथ में मैं यहाँ एक बात विशेष रूप से कहना चाहूँगा कि कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिन पे केयर बहुत ज़्यादा आवश्यक है। जैसे कि बहुत सारे केसेस काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड हो सकते हैं, तो कॉम्प्लिकेटेड केसेस को कैसे डील करें, कैसे उनको हैंडल करें, ये बात ध्यान रखने की है। ये आप ध्यान रखिए कि यदि कई बार ऐसा कोई कॉम्प्लिकेशंस आपके सामने आ रही हैं जिनमें आप सक्षम नहीं हैं, तो किसी भी मातृत्व का जो स्वास्थ्य है उसको जोखिम में बिल्कुल ना डालें, उसकी जान जोखिम में ना डालें। क्योंकि कई बार बहुत छोटी हाइट है किसी मदर की, या फिर इस तरह की कोई सिचुएशन है कि आ, समय से पहले ही प्रसव पीड़ा शुरू हो गई है, या फिर अचानक अंदर शिशु जो है वो कहीं गर्भ में ही टेढ़ा हो गया है, कोई और समस्या है, तो आपको यदि बहुत ज़्यादा इस संदर्भ में जानकारी नहीं है, आपको कम जानकारी है, तो इमीडिएटली आप अपने जो डॉक्टर हैं उनके साथ सीधा संपर्क कीजिए और उनके साथ बातचीत करके उसको सॉल्यूशन करने का कोशिश करिए। अन्यथा आप सीधे आ, साथ में एंबुलेंस मंगाइए या जो भी व्यवस्था है गाड़ी की आप करिए, उनकी हेल्प करिए और पूरी मदद के साथ में उनको हॉस्पिटल तक ले जाइए।
तो ये आपकी बहुत इम्पोर्टेंट ड्यूटी है। सावधानी रखनी इन चीज़ों में बहुत आवश्यक है, क्योंकि जो मनुष्य का जो जीवन है वो बहुत बहुत महत्वपूर्ण है, अनमोल है, ऐसा हम समझते हैं। तो इसके बाद कौन-कौन सी और केयर करनी चाहिए ये भी मैडम ने बताया है। साथ ही जो ब्रेस्ट फीडिंग है यानी स्तनपान, ये बच्चों के लिए, शिशुओं के लिए बहुत ज़रूरी है। तो स्तनपान पर भी जो आपकी तीसरी यूनिट है इसके बारे में हम अगले कार्यक्रम में चर्चा करेंगे। आज इस चर्चा को यहीं विराम देते हैं। हमारा ये कार्यक्रम आपको अच्छा लगा होगा निश्चित रूप से। आपके कोई सुझाव हो तो आप हमसे इस संदर्भ में बात भी कर सकते हैं, भेज सकते हैं। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। और डॉक्टर रजनी जी आपका भी बहुत बहुत स्वागत और नमस्कार। नमस्कार।